Hello guys, this is Devendra Kothari. कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to your YouTube channel. जितने भी नए व्यूअर्स हैं उन सबके लिए कि मैं बिल्कुल रॉ और ऑथेंटिक वीडियोस बनाता हूँ, कॉपी पेन पर ही आप लोगों को समझाता हूँ और ये मुझे सबसे अच्छा तरीका लगता है समझाने का। चीज़ें अच्छे से समझ में भी आती हैं और दिमाग में भी बैठती हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट जो आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो इंडियन प्रीमियर लीग है, ठीक है। उसके दो पार्ट अभी पोस्ट होंगे, जिसमें पहले पार्ट में हम ओवरव्यू करेंगे और दूसरे में मैं आपको कप विनर टीम सजेस्ट करूंगा। अभी भी अभी यूट्यूब पर जितने भी तरह के कंटेंट है, स्पेशली फैंटेसी के ज़्यादा हैं, क्योंकि फैंटेसी का इस टाइम बोलबाला है और उस पर जिस भी तरह के कंटेंट आपको यूट्यूब पे मिलते हैं उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट स्टैट्स होते हैं और कुछ प्रीवियस मैचेस के कॉम्बिनेशन के हिसाब से जो भी आप टीम बनाते हो, ठीक है, उस तरह के कंटेंट आपको सबसे ज़्यादा यूट्यूब पर इस टाइम पर देखने को मिलते हैं। और मेरा ऐसा मानना है कि किसी भी ऐसे गेम में जहाँ पर आप रियल टाइम मनी इन्वेस्ट कर रहे हो, चाहे वो बैटिंग हो, ठीक है, या फैंटेसी हो, उतना कंटेंट या उतनी नॉलेज इनफ नहीं है, चाहे आप छोटा पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो चाहे बड़ा, ठीक है। तो उस कंटेंट से हटकर अलग कुछ चीज़ें जो मैं यूज़ करता हूँ पिछले छः आठ साल में, जो मेरा एक्सपीरियंस है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा और काफ़ी ऐसी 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 चीज़ें आप लोगों को सीखने या देखने को मिलेगी जिसमें आपको भी लगेगा कि नहीं, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है और हमें इसके ऊपर टाइम देना चाहिए। बिना टाइम दिए नहीं हो पाएगा, राइट। तो वो चीज़ें आप लोग जैसे जैसे अभी हम आगे चलेंगे तो सीखेंगे। आज हम ओवरव्यू करने वाले हैं आई इंडियन प्रीमियर लीग का। इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ ओवरव्यू करेंगे और मैं डिटेल बाय डिटेल जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे पार्ट्स में तो मैं आप लोगों को चीज़ें बताता रहूँगा, सिखाता रहूँगा। एक ही वीडियो में डाल दूंगा तो आपके दिमाग से ऊपर से निकल जाएगा और जिस टाइम पर आपको यूज़ करनी होंगी वो चीज़ें वो आपके दिमाग में रहेंगी नहीं, राइट। तो अभी हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले कि किसी भी टूर्नामेंट को किसी भी टूर्नामेंट को कैसे पिक करना है कि ये पंटर फ्रेंडली है, ये बुकी फ्रेंडली है, राइट। क्योंकि मैचेस हैं अनलिमिटेड और आपको खेलना है लिमिटेड मैचेस, क्योंकि हमारे पास जो मनी है वो लिमिटेड है। जिस दिन आप चूजी हो जाएंगे चूजी हो जाएंगे सेलेक्टिव हो जाएंगे कि मुझे ये नहीं, मुझे ये खेलने हैं मैचेस, ये मुझे इस टीम के नहीं, मुझे इस टीम के मैचेस खेलने हैं, या मुझे इस डेट पर नहीं इस डेट पर मैचेस खेलने हैं, जो मैंने बताया, या आप भी जो भी एनालिसिस करोगे उस बिहाफ पर कि ये मैचेस अच्छे हो सकते हैं, पंटर फ्रेंडली हो सकते हैं, इसमें कलर आ सकता है। वो जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस आएगा, मैं चीज़ें सिखाऊंगा, कुछ आप अपना दिमाग लगाएंगे तो आपको वो चीज़ें फील होंगी, ठीक है, कि नहीं ये बात में दम है, राइट। क्योंकि हर मैच करके तो ना आप जीत सकते हैं। मैं अभी आपको हर मैच बताऊंगा तो शायद मेरा एनालिसिस अच्छा हो, मेरा टाइम अच्छा चल रहा हो तो बैक टू बैक हम जीत जाएं, बट जब मेरा टाइम ख़राब होगा, मेरा एनालिसिस ख़राब होंगे तो मेरे भी मैच ख़राब होंगे। Same goes to you also. तो जो चीज़ मैं समझाना चाह रहा हूँ वो आप लोग समझ रहे होंगे। अब हम बात करते हैं कि कैसे डिसाइड करें कि कौन सा टूर्नामेंट किस तरह का होता है।
राइट। और कौन सी टीम अच्छी है, किस कौन सी टीम पंटर फ्रेंडली हो सकती है, ठीक है, कौन सी टीम बुक्की हुक्की हो सकती है, कैसे डिसाइड करें हम। तो उसके लिए मेरे पास जो मैं एनालिसिस करता हूँ उसके अंदर मेरे पास चार पैरामीटर्स होते हैं। सबसे पहला टीम कॉम्बिनेशन होता है, दूसरा शेड्यूल होता है, तीसरा ग्राउंड होता है और चौथा होता है कि प्लेयर अवेलेबल कितने हैं। ये चार टीम पर, इन चार पैरामीटर्स पर मैं अपनी टीम को फिट करता हूँ। तो फिर दोनों टीम्स को एनालिसिस करते हैं और वहाँ से हम एज निकालते हैं कि कौन सी टीम पेपर पर स्ट्रॉन्ग लग रही है, कौन सी टीम इन्फॉर्म है, ठीक है, रनिंग मैच में मार्केट किस को सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो रनिंग मैच में होती है। कुछ प्री मैच एनालिसिस होता है, तो प्री मैच एनालिसिस तो हमें करना ही, वो sixty to seventy percent game आपको बता देगा और रिमेनिंग थर्टी परसेंट रहता है जो मैच में कि विकेट किस तरह से बिहेव कर रहा है, ठीक है, और रेट किस तरह से कर रहा है, क्योंकि हम मार्केट के अपोजिट भी नहीं जा सकते, हमें मार्केट के साथ चलना है। तो वो चीज़ें भी मैं आपको सिखाऊंगा जब मार्केट लोड, भाव, ये सब चीज़ें हम मेंशन करेंगे। तो आज हम मेनली ओवरव्यू के ऊपर बात करेंगे कि किस तरह से हम किसी भी लीग को डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट, जैसे मैंने आपको बताया कि टीम कॉम्बिनेशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा क्योंकि टीम कॉम्बिनेशन मैं जब हम मैच बाई मैच एनालिसिस करेंगे और ग्राउंड्स के बारे में भी जब मैच बाई मैच एनालिसिस करेंगे, क्योंकि सब टीम का अपना एक एक होम होम ग्राउंड है, चौदह ग्राउंड्स पर मैच होने वाले हैं, तो उस मैच, उस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर पर्टिकुलर मैच डे पे आपका टीम कॉम्बिनेशन भी आ जाएगा इंडिविजुअल टीम का, और ग्राउंड के एनालिसिस भी आ जाएंगे। तो धीरे धीरे एक एक वीडियो करते हुए शुरुआत के दस मैच में, बारह मैच में हमारा पूरा आईपीएल कवर हो जाएगा और बाकी के रिमेनिंग मैचेस में वो आपको हेल्प करेगा, राइट। तो आज हम मोटा मोटी ऊपर से ही ओवरव्यू करेंगे कि कैसे हम किसी भी लीग को डिसाइड करते हैं। तो सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट दो फैक्टर होते हैं, टीम कॉम्बिनेशन और ग्राउंड। ये दोनों में अगर आपने क्रैक कर लिया, ये दोनों आपने अगर क्रैक कर लिए तो आपकी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएंगी। जैसे कि मैंने अभी आईपीएल के दस टीम का ओवरव्यू किया है स्क्वाड्स का, उसके अंदर लग रहा है कि कुछ टीमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो गई हैं और कुछ चीज़ कुछ टीमें पीछे हो गई हैं। जैसे कि के के आर में श्रेयस अय्यर है जिसके आसपास पूरी टीम बिल्ड होती है, टीम कैप्टन है, चाहे वो ऋषभ पंत हो वो इंजर्ड हो गए हैं, उनके आसपास पूरी टीम बिल्ड करती है। तो इन दोनों टीम्स का टीम कॉम्बिनेशन बिगड़ गया है, राइट। सी एस के में कुछ प्लेयर इंजर्ड हैं, कुछ आरसीबी में हैं, कुछ प्लेयर अफ्रीका के जो हैं वो उनकी सीरीज चल रही है, वो तीन तारीख के बाद आएंगे, शुरुआत के छः मैचेस में नहीं आ पाएंगे। तो उसमें टीम कॉम्बिनेशन कैसा होगा, राइट, आपकी प्लेइंग इलेवन क्या बन रही है, राइट, और आपके जो प्लेयर हैं, जो आ, क्या बोलते हैं अपन उसको, रिप्लेस्ड प्लेयर जिसको बोलते हैं कि इलेवन बन रही है, अगर कोई प्लेयर अवेलेबल नहीं है तो आपके पास बेंच पे कौन से प्लेयर अवेलेबल है, चाहे वो फॉरेन हो चाहे डोमेस्टिक, उस हिसाब से आपकी प्लेइंग इलेवन बनती है। क्योंकि टूर्नामेंट काफ़ी ज़्यादा लंबा है, हर टीम को चौदह पंद्रह मैचेस खेलने होते हैं।
तो उस हिसाब से आप डिसाइड करते हैं कि टीम कॉम्बिनेशन किस हिसाब का बन रहा है। तो अभी तक मैंने जहाँ देखा कि कुछ टीम ipl के अंदर पेपर पर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो गई हैं और कुछ चीज़ें, कुछ टीमें पीछे हट गई हैं। दस में से तकरीबन चार या पांच ऐसी टीमें जो पेपर पर सुपर स्ट्रांग दिख रही हैं और कुछ ऐसी टीमें जो बिल्कुल स्ट्रांग नहीं दिख रही हैं या जिनके चांसेस कम हैं सेमीफाइनल या फाइनल में पहुंचने के। उस बेसिस पर मैंने ये डिसाइड किया कि पंटर फ्रेंडली टूर्नामेंट हो सकता है, बट हमें सेलेक्टिव रहना होगा, सेलेक्टिव फेज में मैचेस खेलने होंगे और सेलेक्टिव टीम के मैचेस खेलने होंगे डेफिनेटली। क्योंकि जैकपॉट मैच कब बनेगा? जैकपॉट मैच जब बनेगा जब दो टफ टीम आपस में खेल रही होंगी या दो वीक टीम भी अगर आपस में खेल रही होगी। सपोज किसी टीम की बैटिंग अच्छी है, किसी टीम की बॉलिंग अच्छी है, तो जब बैटिंग अच्छा करेगी, बॉलिंग उसको सपोर्ट करेगी, तो जैकपॉट मैचेस बनता है। ऐसा नहीं कि दोनों एक वीक टीम खेल रही है और एक स्ट्रांग टीम खेल रही है तो जैकपॉट मैच बन जाएगा, ऐसा नहीं है। जैकपॉट मैच तब बनेगा जब दो टफ टीम खेल रही हो या दो वीक टीम खेल रही हो, राइट। तो ये होता है किसी भी टीम का डिसाइड करने का, किसी भी टूर्नामेंट का या किसी भी पर्टिकुलर मैच का डिसाइड करने का कि हमें किस तरह से टीम को पिक करना है, राइट। दूसरा सबसे बड़ा मेन क्वेश्चन आता है कि सेशन कैसे खेलें किसी भी पर्टिकुलर टूर्नामेंट में, किसी भी पर्टिकुलर मैच में। तो मेरा तो ये मानना है कि अदर यूट्यूब वीडियो से कुछ भी, जैसे मैंने भी कई बार कोई चीज़ें वॉच करता हूँ, मेरी फीड में आ जाता है कि छः ओवर ऐसे खेलें, दस ओवर ऐसे खेलें, पंद्रह ओवर ऐसे खेलें, लंबी को ऐसे खेलें। जबकि मेरा ऐसा मानना है कि सेशन ऐसी चीज़ है जिसको आपको टोटली मैच के अंदर खेलना चाहिए या प्रिडिक्ट करना चाहिए। आप पहले से प्रिडिक्ट नहीं कर सकते किसी टूर्नामेंट में कि छः ओवर में इतने रन बन सकते हैं या दस ओवर में इतने रन बनेंगे या लंबी में ऐसे होगा। ये सिर्फ और सिर्फ एक तुक्का है, ठीक है। आपको सेशन मैच के अंदर ही प्रिडिक्ट करना होगा। हाँ, ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है कि ट्रेंड सेट होता है। जैसे पीएसएल में मैंने आपको वीडियो में बताया था कि आपको मोस्टली सेशन यस देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आप अगर आई पीएसएल के पहले मैच से लेकर लास्ट तक आपने सारे सेशन यस खेले होंगे तो तब तो आप उठा के देखोगे लास्ट में कि हाँ कुछ ना कुछ तो मैं प्लस होके निकला हूँ, क्योंकि मोस्टली मैचेस में सेशन यस होते हैं। Seventy to eighty percent matches में हाई स्कोर बनता है, हाई स्कोर चेज होता है, जैकपॉट मैच बनते हैं। अगर मेरा आप पीएसएल का वीडियो उठा के देखोगे तो आपको लगेगा कि हाँ कुछ चीज़ जो चीज़ें मैंने बताई वो डेफिनेटली वो टूर्नामेंट के अंदर हो रही थी, इसी वजह से हमारा पीएसएल काफ़ी अच्छा भी गया। तो ये सब चीज़ें होती हैं कि कैसे हम किसी भी टूर्नामेंट का ओवरव्यू कर सकते हैं, कैसे हम किसी भी टूर्नामेंट को पकड़ सकते हैं, कैसे हम डेट्स डिसाइड कर सकते हैं कि किस टूर्नामेंट में हमें किस मैचेस को खेलना है। और सेलेक्टिव बनना पड़ेगा। सेलेक्टिव बन जाओगे तो लंबी रेस के घोड़े बनोगे। और अभी मैं कुछ भी आपको बता दूं आपके सर के ऊपर से निकल जाएगा। अभी आगे बहुत ज़्यादा डीप एनालिसिस हम करेंगे, ठीक है, कि कैसे हम मैच में विनिंग टीम प्रिडिक्ट करते हैं, कैसे सेशन प्रिडिक्ट करते हैं। वो जब मैं टीम कॉम्बिनेशन और ग्राउंड्स के बारे में पर्टिकुलर डे पे जब मैच होगा तब बताऊंगा, तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। अभी मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वो आपके ऊपर से निकल जाएगा। अभी सिर्फ हम ओवरव्यू ले रहे हैं कि टूर्नामेंट किस तरह का हो सकता है, और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तब तो आपको और नॉलेज मिलती चली जाएगी, राइट। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा क्योंकि एक ओवरव्यू वीडियो है। आ, इसके बाद हमारा अगला वीडियो आएगा कप विनर का, और उसके अंदर हम कप विनर डिसाइड करेंगे, किस टीम, कौन सी टीम पंटर की हो सकती है, कौन सी बुकी की हो सकती है, ठीक है, वो सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो मेक श्योर आप हमारे साथ जुड़े रहें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें और मोस्ट इंपॉर्टेंटली Telegram चैनल में कनेक्ट हो जाएं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक पे भी मैंने Telegram channel Link दिया हुआ है, कमेंट बॉक्स में भी दिया हुआ होगा और नंबर है 8233368941। आपको कहीं दिक्कत आए तो आप हमारे व्हाट्सएप पे भी कर, कर सकते हैं और लिंक ले सकते हैं, राइट। तो अभी शुरुआत है और देखिएगा ipl में आपको भी फील होगा जब जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे कि नहीं, हमें कुछ नई चीज़ सीखने को मिल रही है और यूट्यूब पर फाइनली कुछ अच्छा कंटेंट भी आपको देखने को मिल रहा है। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।